का वेल्कम इन हिंदी टेक्मेंट , HTML सिखने की आज की इस वीडियो सीरीज में हम देखिने फ्रेम को और साथ साथ हम देखिने फ्रेम सैट को तो चाहिए फ्रेंट सीधे प्रैक्टिकल पार्ट पर जम्प करते हैं क्योंकि इसे बहतर जो है वह सीधे प्रैक्टिकल ही समझा सक तो फटाफट से हम एक HTML डॉकुमेंट जो है वो क्रिएट कर लेते हैं जब हम फ्रेम किसी वेपेज में यूज करते हैं तो हमें बॉडी टैक का यूज करना नहीं पड़ता है तो सिर्फ हम हैड लिखेंगे और हैड के अंदर जो हम प्रॉपर्ली जो टाइटल देते हैं सब् होटाउ हमें फ्रेमस्ट यदैट दे दिया है अब चलिए हमें सिंपली लिखना होता है फ्रेम लिखना होता है सेट ऑर इसका क्लोज़िंग टैग लगाना होता रही तो फ्रेमस्ट टैग रहे वह होगा है चलि विस documents को save कर लेते हैं जिस फॉल्टर में हम प्रॉपर्ली व प्लेंट हैं कि सकते हैं यह हैं इस समय आप देख सकते हैं इसल dwell बर्फंड राये बर्ट हम भी वी आइच पुड़ोंड नहीं है बाद ब्राइन Cities सेट्री एक्रतिया बात ये लिए हमें वंक्रोंगे एक वाप्स लिए हुश्थ गया तो इसके अंदर जो है वो हम वेपेज इंसर्ट कर पाएंगे मैं कहना क्या चाहरा हूँ आप समझ पाएंगे मेरी बात को कहने का मीन सी है फ्रेंट जैसे हमारे पास सी ये देखे दो वेपेज हैं एक ये और एक ये और साथ-साथ हमारे पास टेबल और लिस्ट भी है तो हम क्या करना चाहते हैं इन चारो वेपेज को गूगल करोम के इस वाले पेज में जो है इंसर्ट करना चाहते हैं यानि इसी में चारो पेज जो है वो एक साथ शो हो इसके लिए फ्रेंट्स हम simply care करेंगे इसके अंदर हम लिखेंगे frame और src लिखेंगे source यानि इसका जो attribute है और इसके अंदर जो है वो हम path लिखेंगे आप चाहें तो online path दे सकते हैं HTTP लिखकर के बट हमने इस समय जो है अपने जो document अपने जुरों कमेंट सेव कर रही है वह इसी folder में इसे लिख देना है इन दोनों folders का और उसके बाद जो है जी सीदी जी जी है document इंसर्ट हो जाएंगे तो फ्रेंट हमने simply क्या किया है वो चारो डॉकुमेंट जो है जारो वेपेज जो थे वो यहाँ पर हमने insert कर लिया है आप चलिए फ्रेंट सेफ करते हैं और वेपेज पर चलते हैं और इसका output देखते हैं तो फ्रेंट इससे में आप देख पा रहा हैं सिर्फ hello word वाला ही वेपेज शो हो रहा है हाला कि इसमें 4 frame लोड हो गए है ऐसा क्यों हो रहा है इसलिए हो रहा है क्योंकि हमने वहाँ पर frame set की कोई भी property यूज नहीं किये ना हम ने यह define कि कि कितने column शो कराने है है और ना ही हमने यह डिफाइन किया है कितीनी रोष होका करना है तो इसके लिफ बेकर है रोतर आधि तो हमने क्या क्या यह सिंबलक्य का जब इसका इसन आप्पूट आएगा इस सिर्फ दो ही एक्साद चीभाई चरह करते हैं और स्काटबट देखते ही थे तो फ्रeans आप ऑप देख्याइं है थे अब देख सकते हैं सिर्फ दो ही वे-त चाहिए है अगर हम चाहें तो कौलम जो है और एक और डेफाइन कर देंगे तो यहां पर एक और फेइम आतुम algorithm कर देंगे देंगे एक निक अगर धै कर देते संध ऑग्ट इस तो यहां से यह डिवाइडेशन आ जाएगा और चारोव फ्रेम जो है उस वेगों में load हो जाएंगे अधर देख सकते हैं 4 फ्रेम जो है वो हमारे डोडि नोडि पेज में ओके हैं और यहाँ पर जब करसा लाएं तो यह चेंज ना हो तो आप इसको भी कर सकते हैं तो simply friends हम यहाँ लिखेंगे no resize एक question लगाएंगे और इसकी friends दो ही value होती है yes या no तो अगर हम yes कर देंगे तो page जो हम resize कर पा रहे थे वो page जो है वो resize नहीं कर पाएंगे और चली friends जो image inserting वाला page था उसमें हम जो है वो scrolling कर पा रहे थे तो हम यहाँ पर लिखेंगे scrolling और इसकी भी value friends yes या no होती है तो हम करेंगे no save करेंगे friends और आप वे page पर इसका output देखेंगे तो friends आप देख सकते हैं output जो हमारा properly आ गया है यहाँ पर जो scrolling का wheel था वो भी गायब हो गया है और जो यहाँ पर हम करसल लेकर आ रहे थे तो इस page को छोटा और बड़ा कर पा रहे थे वो भी हमारा यहाँ से जो है वो आप डिसपेर हो गया है तो इस तरह से friends जो है आपने लगबख सारी attributes देख लिए अब last attribute रह जाता है name का तो name attribute को use करने के लिए friends हम क्या कहना चाहरे है देखी friends suppose किजिए आपको इस वाले web page में एक link हो और इस link का जो है हम output जो है वो इस web page में show कराना चाहरे है है ना यानि इसका इसके अंदर link हो और उस पर जो हम click करें तो उस इसके लिए जो है वह हम name attribute के use करते हैं और friend उसके लिए हमें एक anchor tag की भी use होगी तो चली friends यह hello world वाली जो डॉकुमेंट है इसके अंदर जो है पहले हम एक anchor tag जो है वह insert कर लेते हैं इसका friend नाम जो है first my webpage है और इसको जो है वह हम notepad प्लस प्लस में open कर लेते हैं right click करेंगे और edit पर click कर देंगे तो friends यह हमारा जो है वह webpage open हो गया है और इसी के अंदर friend जो है वह हम name मतला anchor tab use कर लेते हैं h2 tag का use करते हुए h2 tag का use करेंगे और anchor tag का use करेंगे closing देंगे इसकी और h2 की closing देंगे और जो text हमें यहाँ पर दिखाना हो वह हम यहाँ पर लिख सकते हैं click me और इसके अंदर friend जो है वह हम reference देंगे कि हमें जो है वह कौन सा webpage open करना है तो हम लिखेंगे href equals to bracket लगाएंगे और इसके अंदर friends हम जो है http लिख करके google website का जो है वह वह reference देंगे www.google.com ठीक है friends अब जो है वह हम target करेंगे target करने के लिए जो है friends हमें name attribute का use करना होगा तो अब देखिए name attribute का use करने के लिए पहले तो हम यहाँ पर target कर देते हैं और target का नाम भी देते हैं लिखेंगे क्या target equals to my frame देखिए friend my frame को जो है वो remember कर लिए जो आप यहाँ पर लिखेंगे और जब target करने के लिए name attribute का use करेंगे तो friend जो है यह name ही जो है यहाँ से जो है combination बनाएगा तो फ्रेंट्स यहां से हमने targeting कर दी इस वेपेज का तो प्रोसेश हमने पूरा कर दिया इस टार्गेट को आप द्यहन में रखिएगा अप चलते है फ्रेंट्स हम उस फ्रेम पे जिस फ्रेम में हमें target कराना है यानि कि इस वाली डॉकुमेंट में और वो यह name पर आपने यहां रखा है वही जो है आपकी इस document में होना चाहिए और तोनों डॉकुमेंट जैने वह एक ही पेज़ पर सेव होना चाहिए अगर online यूज़ कर रहे हैं तो आप address यूज़ करेंगे अधरवय जैसे offline यूज़ कर रहे हैं तो एक ही folder में save होना चाहिए जि एक Link जो है वो Create हो गया और इस पर जैसे ही में क्लिक करूँगा तो वो जो है पेज पर रिडारेक्ट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पेज पेज पर रिडारेक्ट हो चुका है तो फ्रेंट्स फटावर्ट से हम देख लेते हैं आज हमने क्या क्या सीखा तो सबसे पहले हमने एक Frame Set Create किया और इसके दो Attribute Calls को देखा तो फ्रेंट्स कॉल सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप हमारे चनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं www.youtube.com अगर फ्रेंट्स आपके पास कोई कोशन है तो प्लीज आप मुझे बताइए और फ्रेंट्स आपके पास कोई सजेशन है तो प्लीज कमेंट कीजिए और अगर आपके वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर करना मत भूलेगा और झाल झाल